नमस्कार दोस्तों, इस सेशन में हम भारतीय कला, संस्कृति और इतिहास से संबंधित वीकली करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, जो कि UPSC और स्टेट PCS के लिए प्री ओरिएंटेड होगा। पूरी तरीके से ये प्री ओरिएंटेड है। अगर इसमें कुछ मेंस के भी निकल सकते हैं तो वो आपकी तैयारी पर डिपेंड करता है। ये हमारा वीकली करंट अफेयर डिस्कशन का वीकली शेड्यूल और ये हमारा जीएस की live classes का डेली का शेड्यूल, जहां शाम को तीन बजे से पाँच बजे तक स्टेट PCS की live classes चलती हैं और शाम को छः बजे से आठ बजे तक UPSC की live classes चलती हैं। आइए देख लेते हैं हम आज कौन-कौन से टॉपिक डिस्कस करेंगे। हमारे पास आज टोटल चार टॉपिक है, जिसमें से दो इम्पोर्टेंट व्यक्तित्व के ऊपर हैं और दो विद्रोह के ऊपर। व्यक्तित्व कौन-कौन से हैं? एक है pingali venkayya और lachit borphukan, और विद्रोह हैं चुआर विद्रोह और संबलपुर विद्रोह। तो आइए चलते हैं हम आज के अपने पहले टॉपिक पर। हमारा आज का पहला टॉपिक है pingali venkayya जी के ऊपर, जिन्हें भारत के राष्ट्रीय ध्वज का शिल्पकार माना जाता है। इनका जन्म आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में हुआ था। ये नहीं UPSC में पूछेगा कि राष्ट्रीय ध्वज के शिल्पकार कौन थे, वो ये बताएगा। UPSC में जब भी पूछेगा इससे रिलेटेड क्वेश्चन तो ये बताएगा कि भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के शिल्पकार pingali venkayya जी हैं, जो कि एक क्रांतिकारी नेता थे, गांधीवादी नेता थे, या कि आप कह सकते हैं कि उग्रवादी नेता थे। वह एक गांधीवादी नेता थे, उग्रवादी नेता नहीं थे। एक स्वतंत्रता सेनानी थे और एक गांधीवादी नेता थे। अब एक और चीज़ पूछ सकता है कि पहली बार भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का एक, एक ध्वज मतलब संगठित ध्वज कब तैयार किया गया था? तो पहली बार एक ध्वज तैयार किया गया था उन्नीस सौ इक्कीस में, जिसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक के लिए तैयार किया गया था। इसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक एकता दिखाने के लिए कि हम सभी लोग एक हैं और एक ही मुद्दे पे हम लड़ाई कर रहे हैं, इसके लिए उन्होंने झंडा तैयार किया था। किस, किसने झंडा तैयार किया था? pingali venkayya जी ने। कब? उन्नीस सौ इक्कीस में, जिसे नाइनटीन थर्टी वन में दस साल बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कुछ चेंजेस के साथ आधिकारिक तौर पर अपना अप, अपना लिया था। मतलब वो कांग्रेस का एक प्रतीक बन गया था pingali venkayya जी के द्वारा बनाया गया ये झंडा। ये है एक टिकट भारतीय सरकार द्वारा जारी दो हज़ार, जिसे दो हज़ार नौ में जारी की गई एक टिकट है। ये है pingali venkayya जी आपके सामने। इन्होंने पहली बार ऐसा ध्वज तैयार किया था जिसमें रे, जिसमें रेड कलर, ग्रीन कलर और वाइट कलर था, लेकिन इसे कुछ चेंजेस के साथ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनाया, जिसमें से ऊपर केसरिया रंग कर दिया गया। पहले आप देखेंगे नीचे था लाल रंग, लेकिन लाल रंग भी चेंज कर दिया गया, इसकी पोजीशन भी चेंज कर दी गई, इसे केसरिया रंग को सबसे ऊपर कर दिया गया, फिर वाइट कलर, फिर ग्रीन कलर।
इसी का वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज विकसित हुआ, इसी बेस पे वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज विकसित हुआ है। आइए चलते हैं हम आज के अपने दूसरे टॉपिक पर, जो है lachit borphukan। ये कौन है? यह अहोम वंश के सत्रहवीं शताब्दी के दौरान अहोम वंश के एक महत्वपूर्ण सेनापति थे lachit borphukan। यह न्यूज में इसलिए है क्योंकि असम सरकार ने सभी राज्य सरकारों से lachit borphukan पर स्कूली पाठ्य पुस्तकों के अ-, अ-, में अध्याय, एक अध्याय शामिल करने के लिए एक आग्रह किया है। इसने असम सरकार के मुख्यमंत्री ने lachit borphukan का एक अध्याय शामिल करने का आग्रह किया है। अब ये इनका म-, मतलब क्या महत्व, महत्व क्या है इतिहास में, किस लिए अध्याय में शामिल किया है? इनका महत्व इसलिए है क्योंकि सत्रहवीं शताब्दी में एक लड़ाई हुई थी, सराय घाट की लड़ाई, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे हुई थी, सराय घाट की लड़ाई, जिसमें lachit borphukan ने 1671 में मुगलों को पराजित किया था। क्योंकि मुगल अपने फुल फ्लेज में थे, इसलिए उनको पराजित करना कोई आसान बात नहीं थी, वो भी अहोम राजवंश के एक सेनापति के द्वारा, इसीलिए यह महत्वपूर्ण है। 1671 में मुगलों, मुगलों को पराजित किया था lachit borphukan ने, इसीलिए यह इम्पोर्टेंट है और एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। लेकिन ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसमें है बोरफुकन शब्द। बोरफुकन कोई सरनेम नहीं है, यह एक पदवी है जो कि अहोम वंश के राजा चक्रध्वज सिंह द्वारा लचित को दी गई थी। लचित सेनापति थे, इनको एक पदवी दी गई थी बोरफुकन। यह बोरफुकन के पद पर आसीन थे। बोरफुकन का पद वो पद होता था जिसके पास कार्यकारी और न्यायिक दोनों शक्तियां विद्यमान होती थी, यानी कि यह एग्जीक्यूटिव भी था और जैसे आप इसको ऐसे कह सकते हैं, इसके पास पुलिस के अधिकार भी थे और जजमेंट के भी अधिकार थे। तो वह बोरफुकन एक पदवी थी, ना कि उनका कोई सरनेम। बोरफुकन एक पद था। कहाँ? अहोम राजवंश के द्वारा। ये भी इसमें पूछा जा सकता है कि अहोम राजवंश के में एक पद, पद था या कि मुगलों में एक पद था। यह अहोम राजवंश में एक पद था बोरफुकन। आइए हम अपने अगले टॉपिक पर चलते हैं, वह है चुआर विद्रोह। चुआर विद्रोह यह इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि अभी भारत में बहुत सारे किसान आंदोलन चलते रहते हैं और चुआर विद्रोह भारत के कुछ आरंभिक किसान विद्रोहों में से एक है, इसीलिए यह इम्पोर्टेंट है। और इसे जंगल महल का विद्रोह भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। जंगल महल का विद्रोह, चुआर विद्रोह ना देके जंगल महल का विद्रोह दे देगा, इसका सन पूछ लेगा कब हुआ या कि कहाँ हुआ। जंगल महल का विद्रोह या चुआर विद्रोह दक्षिण पश्चिम बंगाल या ज़्यादा स्पेसिफिक कहें तो आज के झारखंड क्षेत्र में चुआर विद्रोह हुआ था। यह विद्रोह 1771 से 1809 के बीच एक विद्रोहों की एक श्रृंखला थी। ऐसा कोई विद्रोह नहीं था कि एक महीने चला और फिर बंद हो गया। यह 1771 से 1809 के बीच लगातार एक मतलब एक एक करके एक एक करके विद्रोह होते गए। यह एक विद्रोह की श्रृंखला थी। इसका मुख्य रीजन था कि अंग्रेज़ों की शोषणकारी भू राजस्व नीति, जिसके खिलाफ किसानों ने विद्रोह किया था। अब जब किसान विद्रोह आए तो आप इसमें मतलब मोस्ट प्रोबेबली चांस रहता है कि वह शोषणकारी भू राजस्व नीति के कारण ही किसान विद्रोह करते हैं और किसानों को बहुत ज़्यादा राजनीतिक लेना देना नहीं रहता है। हमारा अगला टॉपिक है संबलपुर विद्रोह। संबलपुर उड़ीसा ज़िले में पड़ता है। यह विद्रोह कब शुरू हुआ? 1827 में शुरू हुआ। क्यों शुरू हुआ? क्योंकि ब्रिटिश ने जो वैध उत्तराधिकारी थे महाराजा साई की मृत्यु हो गई। सत्रह अच्छा सॉरी अठारह सौ सत्ताईस में महाराजा साई की मृत्यु हो गई। महाराजा साई संबलपुर के राजा थे, इनकी मृत्यु हो गई। इनके वैध उत्तराधिकारी थे सुरेंद्र साई, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इनके वैध उत्तराधिकारी को शासन न देके महा महाराजा साई की विधवा को सिंहासन पर बैठा दिया और उस राज्य का दुरुपयोग, उसके संसाधनों का दुरुपयोग करने लगे, जिसके खिलाफ महाराजा साई के उत्तराधिकारी सुरेंद्र साई ने विद्रोह कर दिया। और यह विद्रोह 1827 से शुरू हुआ और अठारह सौ बासठ तक लगातार चलता रहा। अब इस, इसी बीच 1840 में उन्हें कैद कर लिया गया। सुरेंद्र साई को 1840 में कैद कर लिया गया और अठारह सौ उनचास में जो सुरेंद्र साई का जो राज्य था, या कि ज़्यादा स्पेसिफिक कहें तो वो महाराजा साई की जो विधवा थी उनका जो राज्य था उसे कब्जा कर लिया गया इसने अंग्रेज़ों के द्वारा। उसके और उसमें नीति कौन सी लगाई गई, कारण क्या दिया गया, जो व्यपगत का सिद्धांत था उनका, या हड़प नीति के तहत उन्होंने संबलपुर पर कब्जा कर लिया था। ये याद रखिएगा, संबलपुर मतलब कुछ प्रारंभिक स्टेट में था जिन पर अंग्रेज़ों ने व्यपगत नीति के तहत कब्जा किया था। अब 1840 में उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। अठारह सौ उनचास में उनके राज्य का अधिग्रहण एक तरीके से कह सकते हैं अंग्रेजों द्वारा कर लिया गया था। लेकिन अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता संग्राम था उसमें सुरेंद्र साई को मुक्त कर दिया जाता है। जो भी विद्रोही थे अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के, उन्होंने सुरेंद्र साई को मुक्त कर दिया। फिर अठारह सौ सत्तावन से बासठ तक सुरेंद्र साई ने विद्रोहों का नेतृत्व किया, लेकिन अठारह सौ बासठ में वो थक हार के फिर आत्मसमर्पण कर दिया, अंग्रेजों के अंग्रेजों को आत्मसमर्पण कर दिया। हमारे टॉपिक आज यहीं तक थे। वीडियो कैसा लगा? Thank you for watching. और ये जो टॉपिक है आप इसमें इम्पोर्टेंट रखिए कि जैसे संबलपुर का विद्रोह है, संबलपुर का विद्रोह क्यों मतलब कैसे इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यह व्यपगत सिद्धांत या हड़प नीति के द्वारा कब्जा किया गया था अठारह सौ उनचास में। आप इसमें मैच करते रहिए, पहले बहुत सारे हैं, आप इसको पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितने सारे कितने सारे स्टेट हैं जिन्हें हड़प नीति के द्वारा कब्जा किया गया था। उनकी आप एक लिस्ट बना सकते हैं।
अठारह सौ सत्तावन में इनको मुक्त कर दिया गया था। और चुआर विद्रोह क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये किसान विद्रोह से संबंधित है और किसान आंदोलन देश में चलते रहते हैं, इसको इम्पोर्टेंट है। lachit borphukan इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि एक बोरफुकन उनका सरनेम नहीं, यह एक पद था जिसको आप कलेक्टर का पद दे सकते हैं, जिसके पास कार्यकारी और न्यायिक शक्तियां दोनों थीं। और इम्पोर्टेंट दूसरा रीजन क्या है? क्योंकि मुगलों ने मुगलों को पराजित किया था। इन्होंने सोलह सौ इकहत्तर में मुगलों को पराजित किया था, जो कि सराय घाट की लड़ाई से फेमस है। ये देख सकते हैं। pingali venkayya क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि इन्होंने राष्ट्रीय ध्वज का तो निर्माण किया था, मतलब इन्होंने एक ऐसे ध्वज का निर्माण किया जो कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज के रूप में परिवर्तित हुआ अंततः। लेकिन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि 1921 में इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लिए एक नया ध्वज तैयार किया और वही ध्वज 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक राष्ट्रीय ध्वज के रूप में परिवर्तित हो गया। मतलब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक चिन्ह बन गया pingali venkayya जी के द्वारा दिया गया एक नया ध्वज। और वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से भी आगे निकलकर वह भारत देश का राष्ट्रीय ध्वज बन गया pingali venkayya जी के द्वारा। इसलिए यह इम्पोर्टेंट है। और ये भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि यह एक गांधीवादी नेता थे, कोई क्रांतिकारी नेता थे नहीं थे, उग्रवादी नेता नहीं थे। यह आप याद रख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching.